हेलो एवरीवन, हमारा आज का टॉपिक RJD के बारे में है, जो अभी हाल ही में सिंगल लार्जेस्ट पार्टी बनकर सामने आई है। तो चलिए शुरू करते हैं। aimim के पांच में से चार विधायक बुधवार को बिहार के rashtriya janata dal में शामिल हो गए। ऐसे समय में जब समाजवादी पार्टी उत्तर प्रदेश के उपचुनावों में रामपुर और आजमगढ़ लोकसभा सीटें हार गईं, जो अल्पसंख्यक वोटों पर पार्टी की ढीली पकड़ का संकेत देती है। asaduddin owaisi के ऑल इंडिया मजलिस ए इत्तेहादुल मुसलमीन, जिसे aimim कहते हैं, उसके पांच में से चार विधायक बुधवार को बिहार में rashtriya janata dal में शामिल हो गए। केवल राज्य aimim प्रमुख अख्तरुल ईमान पार्टी के साथ रहे। 80 विधायकों के साथ राजद अब 243 सदस्यीय विधानसभा में सबसे बड़ी पार्टी बन गई है। वहीं 77 विधायकों के साथ भाजपा दूसरे नंबर पर है। विधानसभा अध्यक्ष विजय कुमार सिन्हा और राजद नेता tejashwi yadav की उपस्थिति में राजद में शामिल होने वाले aimim के चार विधायक मोहम्मद शाहनवाज आलम, मोहम्मद अंजार नाइमी, मोहम्मद इजहर अशफी और सैयद रुकनुद्दीन अहमद हैं। 2020 के विधानसभा चुनाव में aimim ने बिहार में 24 सीटों पर चुनाव लड़ा था और 5 सीटों पर जीत हासिल की। मार्च में चार में से तीन विकासशील इंसान पार्टी के विधायक भाजपा में शामिल हो गए, जिससे इसकी संख्या 77 हो गई और इसे सबसे बड़ी पार्टी बना दिया। इस चुनाव में राजद ने 75 सीटों पर जीत हासिल की थी। बाद में इसने बोचाहा उपचुनाव जीता, जिससे इसकी कुल सीटें 76 हो गईं। बात करेंगे हम लोकसभा चुनाव 2019 के बारे में, तो 17वीं लोकसभा का गठन करने के लिए 11 अप्रैल से 23 अप्रैल 2019 के बीच भारत में 2019 के भारतीय आम चुनाव हुए। बिहार में सात चरणों में चुनाव करवाए गए, जिसमें बीजेपी को सबसे ज्यादा 17 सीटें मिली थीं, जबकि राजद को शून्य सीट प्राप्त हुए। तो चलिए बढ़ते हैं हमारे आज के सवाल की ओर। हमारा सवाल है, बिहार विधानसभा चुनाव 2020 में किस पार्टी ने सबसे अधिक सीटें जीती? आपके ऑप्शंस हैं बीजेपी, जेडीयू, RJD, वीआईपी, इनमें से कोई नहीं अथवा एक से अधिक। जिसका सही उत्तर है ए बीजेपी।
वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। ऐसे ही कंटेंट प्राप्त करने के लिए जुड़े रहिए The Officer's Academy के साथ। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, कमेंट एवं चैनल को सब्सक्राइब करें। नोटिफिकेशन प्राप्त करने के लिए बेल आइकन दबाएं।